Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि Jai Prakash University Chhapra स्नातक के नए session 2023 में जो नामांकन का डेट आया था, तीसरी merit list जारी होने के बाद उसको अब बढ़ा दिया गया है। तो इस video में हम लोग अच्छी तरह से चर्चा करेंगे कि क्या 4th merit list आएगा, जो नामांकन की तिथि बढ़ाई गई है कब तक बढ़ाई गई है, क्या सीट को भी बढ़ाया जा सकता है, सभी जानकारी इस video में आपको दी जाएगी। तो कृपया video को अंत तक देखें और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी को दबाएं ताकि आने वाली हर एक video आपको सबसे पहले मिले। चलिए पहले बात करते हैं Jai Prakash University Chhapra स्नातक के नए session 2023 का जो 3rd merit list है उसका नामांकन का जो डेट रखा गया था, अंतिम तिथि 5 मार्च 2021, उसको बढ़ाकर अब 8 मार्च 2021 तक कर दिया गया है। अब बात रहा कि क्या 4th merit list आएगा, तो फ्रेंड देखिए अभी 8 मार्च तक तो तीसरी merit list पर ही नामांकन होने वाला है। उसके बाद अगर सीट बचता है तो हो सकता है कि 4th merit list जारी किया जाए। अभी उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, जैसे ही आएगी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अब आगे बात करते हैं कि क्या सीट को बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि आप लोगों को मालूम होगा कि बहुत से छात्र संगठन ने इसके बारे में कुलपति महोदय से आग्रह किया है कि कृपया सीट को बढ़ाया जाए। तो कुलपति महोदय ने आश्वासन दिया है कि राजभवन में इस बात को उठाया जाएगा, जैसे ही वहां से इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगा आपको जल्द बताया जाएगा। तो कृपया हो सकता है कि सीट को भी बढ़ाया जा सके, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि मात्र 36,000 सीट पर एडमिशन होना है, जबकि 75,000 से अधिक आवेदन आए थे नामांकन के लिए। तो कृपया आप लोग ऐसे ही इस चैनल पर बने रहें, जैसे ही आपके लिए कोई नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो फ्रेंड, इस video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर एक video आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।